Hi guys thanks for joining in आज का जो पॉडकास्ट है उसमें Heart to Heart कॉन्वर्सेशन में हम आज चेंज के ऊपर बात करने वाले हैं यानी कि बदलाव। Now guys ये जो टॉपिक है चेंज जो एक वर्ड है वो मेरे इतना करीब है um, क्योंकि um, मैंने पर्सनली करीबन दो कंट्रीज़ में ज़िंदगी बिताई है आज तक जितना भी मैं हूँ I am around thirty four thirty two to be precise so दो कंट्रीज़ में रहा हूँ। I have lived in eight different cities आठ अलग अलग सिटीज़ में रहा हूँ। अगर घरों की बात करूँ तो I have lived in eleven different houses ग्यारह घर रहे हैं ओन्ड या रेंटेड ऑब्वियसली अब ग्यारह घर तो ओन अभी तक नहीं किए मैंने बट या eleven different houses I have worked for seven different companies across seven years of my career so before coming into business जबकि मैंने अपनी जो कंसल्टिंग फर्म जो अभी स्टार्ट करी है जिसके थ्रू आप लोग मेरे साथ कनेक्टेड हैं। सो um, इस प्रोफेशन से पहले मैंने जब मैं एम्प्लॉयड था with you know multiple companies तो सात अलग अलग कंपनियों में काम किया। That means मेरे जो स्टिंट थे अलग अलग कंपनियों में वो एज शॉर्ट एज तीन महीने थे एज लॉन्ग एज दो साल थे। Uh, मैंने Fortune 100 company Fortune 500 companies में काम किया है। I worked in startups I worked in home run companies as well अगर मेरे प्रोफेशन या मेरे ऑक्यूपेशन की बात करो तो I have been a sales guy to as different as a business analyst okay sales manager रहा हूँ एस एम ई मार्केटिंग में रहा हूँ in the automobile sector then also worked as a digital media digital platform integration specialist as well जो कि मेरी लास्ट जॉब थी। Then front end retail sales भी करी है मैंने। Um, अगर मैं कैनेडियन करियर की बात करूँ तो within a year of coming to Canada मैंने तीन अलग अलग नौकरियाँ करी। प्रोफेशंस में अभी तो जो मैंने आपको पुराने जो स्टार्ट थे वो मेरे सिर्फ इंडियन स्टार्ट्स थे। अगर मैं कैनेडियन कंपनी की बात करूँ तो right from assisting a lawyer to working in retail sales बहुत अलग अलग तरीके के काम किया है यहाँ पे। गाइज um, <clears throat> एक जो चीज़ मेरे साथ जो कंसिस्टेंटली रही वो थी चेंज यानी कि बदलाव। नाउ क्यों मैं कहता हूँ कि हमें बदलाव ज़रूरी है हमारी ज़िंदगी में? पर्सनली जो मैंने अपनी ज़िंदगी में आज तक you know realise किया है या फिर जो मैंने एक्सपीरियंस गेन किया उसमें ये था कि मैं जब भी कहीं पे एक नई जगह एक जब मैं स्टार्ट करता था या मैं जब मैं शुरुआत करता था तो मुझे रियलाइज़ होता था कि यार ये तो नौकरी या फिर ये जो स्टार्ट है ये मेरे लिए बहुत बढ़िया है। मतलब इससे अच्छी मेरे लिए नौकरी हो ही नहीं सकती क्योंकि आ, मेरी एक आदत है जो कि मैं अपनी लाइफ में हमेशा अपने साथ लेके जाता हूँ मैं कहीं पे भी कुछ भी करता हूँ तो मैं उस पर्टिकुलर चीज़ को करने के लिए इतना ज़्यादा डेडिकेटेड और इतना ज़्यादा एफर्ट दे देता हूँ मतलब मैं अपना हंड्रेड परसेंट पोटेंशियल दे देता हूँ। और जब मैं उस चीज़ को करके बाहर निकलता हूँ तो मुझे बिल्कुल भी रिग्रेट नहीं होता कि क्या मैं इसे बेटर कर सकता था, क्या मैं इसे अच्छा कर सकता था। भले ही वो बहुत ही थोड़े टाइम के लिए हो या भले ही वो बहुत लंबे टाइम के लिए हो, मैं कोई भी चीज़ हाफ बेक्ड कर ही नहीं सकता, मेरी आदत ही नहीं है। अगर मैंने कोई एक छोटी सी एक्टिविटी या फिर कोई एक नॉर्मल सी नौकरी भी ज्वाइन करी तो वहाँ पे अपना फुल पोटेंशियल दूंगा। अगर मैं फुल पोटेंशियल नहीं दे पाऊँगा तो वहाँ पे मैं एक दिन भी नहीं टिकूँगा, राइट। तो इसको करने से मेरे को हमेशा जो मेरा थ्रूपुट था, जो मेरी जॉब करने में जो मेरे को आउटपुट निकल के आया, वो हमेशा ऐसा था कि मैंने औरों से अच्छा परफॉर्म किया। ऑब्वियसली जो लोग पुराने वेटरन्स हैं उनको तो कंपटीशन कभी भी नहीं दे सकते, बट आप आ, आ, अगर मैं अपनी परफॉर्मेंस की बात करूँ, I am sure मेरे एम्प्लॉयर्स भी काफ़ी सारे वीडियो देखेंगे, उनके साथ मैं रेगुलरली टच में हूँ, तो I am sure they can vouch for it के I have definitely tried my best and my results were also top notch. You know, I always try to perform in the top one percent. मेरे जो टारगेट्स थे बीइंग इन सेल्स और एनीथिंग, मेरे हमेशा मैंने you know over achieve ही किए हैं, कभी अंडर अचीव नहीं किया। नाउ um, जो एक चीज़ निकल के आई मेरे करियर में वो ये थी कि I was never shy to do anything new. और यही मैं आपको सलाह दूंगा कि guys, new experiences and new challenges को लेने से पहले आपको कभी घबराना या शर्माना नहीं चाहिए। देखिए लाइफ में ना एक चीज़ बड़ी इंपॉर्टेंट है, वो ये है कि आपसे सब कुछ छीना जा सकता है। फॉर एग्जांपल पैसा, गाड़ी, बंगला, you know family, दोस्त, कंट्री, स्पेस, एवरीथिंग। बट एक चीज़ जो आपसे कभी भी नहीं छीनी जा सकती वो है आपका दिमाग। आपने कुछ भी चीज़ें करने के बाद या फिर आपने कुछ भी नई नई चीज़ें ट्राई करने से आपने जो भी अपने एक्सपीरियंसेस को गेन किया है या जो जो आपने लर्निंग्स ली हैं, जो भी आपकी नॉलेज है, जो भी आपके स्किल्स जो भी आपने डेवलप किए हैं, आपको कभी भी आपसे वो चीज़ छीनी नहीं जा सकती। क्योंकि आपने इतनी सारी चीज़ें कर ली लाइफ में, अपने आप को इतने अलग अलग ड्रास्टिक सिचुएशन में आपने डाल दिया, आपने इतनी बारी लाइफ को रीस्टार्ट किया। You know जब मैंने अपनी लाइफ में इतने चेंजेस किए तो ऑब्वियसली मुझे हर चेंज पे अपने आप को रीस्टार्ट करना पड़ता था। मैं जब भी एक नई कंपनी ज्वाइन करता था या जब भी एक नई पोजीशन में जाता था तो हर एक नई पोजीशन या हर एक चेंज एक कॉस्ट पे आता है। वो कॉस्ट होती है कि आपको हद से ज़्यादा एफर्ट देने पड़ते हैं, अपनी लाइफ को रीस्टार्ट करना पड़ता है। तो अब मेरे लिए वो रीस्टार्ट करना कोई बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं रह गई है। तो लाइफ ने जब जब मुझे एक बिल्कुल रॉक बॉटम पे भेजा या फिर जब जब मेरे को बहुत ही ज़्यादा परेशानियाँ या फिर इश्यूज़ दिए, तो मेरे को रीस्टार्ट करने में इशू आया ही नहीं कभी, मुझे कभी प्रॉब्लम ही नहीं आई, क्योंकि मैंने पास्ट में इतना चेंज करते करते अपने आप को इतना एक्सट्रीम पुश किया हर बार कि मैं कभी you know अब मुझे उस दर्द से कोई प्रॉब्लम नहीं होती। वो कहते हैं ना कि एक बड़ा अच्छा वाक़या याद आया, मेरे एक दोस्त हैं, उन्होंने मेरे को सिखाया, कहते कि <clears throat> कहते एक आदमी जाता है, एक पंडित बैठे होते हैं, मेरे ख्याल से किसी मूवी का डायलॉग भी है ये या फिर किसी मूवी का सीन भी है, बट मेरे को तो हमेशा ही मेरे मतलब मेरे दोस्त से सुनने को मिला है, तो मैं आपको वैसे ही बताऊँगा। कहते हैं एक आदमी जा रहा होता है सड़क पे, सड़क किनारे एक पंडित बैठा होता है और उसका हाथ देखता है। वो हाथ देख के कहता है कि पंडित जी मेरा हाथ देखना, मेरी ज़िंदगी में ना बड़े बड़ी परेशानियाँ चल रही, मेरा हाथ देख के बताओ। तो वो, तो वो उसका हाथ देखता है, तो कहता है ओ हो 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 ओ हो हो हो, हे भगवान, हे प्रभु। तो वो जैसे जैसे पंडित जी ऐसे बोल रहे होते हैं, वो आदमी वो डरता चला जाता है कि पता नहीं क्या हो गया। तो पंडित जी कहते हैं देखो बेटा, ज़िंदगी के जो अगले दस साल हैं वो आपके बड़े परेशानी वाले गुजरने वाले हैं। वो बंदा और डर जाता है, कहता है वो क्यों पंडित जी क्या हो गया? कहता है देखो बहुत ज़्यादा परेशानी, बड़े ज़्यादा परेशानी में जियोगे। कहता अच्छा पंडित जी चलो दस साल परेशानी हुई थी, फिर उसके बाद? कहते फिर कुछ नहीं, फिर उसका आपको आदत पड़ जाएगी। तो गाइस ज़िंदगी ना आ, मेरा ये मानना है या फिर मेरे जीने का प्रिंसिपल है कि यार आ, कुछ चीज़ें आपके कंट्रोल में हैं विच इज़ एफर्ट्स, और कुछ चीज़ें आपके कंट्रोल से बाहर हैं विच इज़ रिजल्ट. और मैं पर्सनली ज़िंदगी ऐसे ही स्टेप बाय स्टेप जीता हूँ। मैं आ, जितना कर सकता हूँ उतना करने के बाद मैं एकदम चुपचाप बैठ जाता हूँ। और चेंज जो है वो भी मेरा कुछ ऐसा ही पार्ट है कि मैं जब भी एक नई नौकरी या फिर एक नई चेंज की तरफ जाता हूँ, जैसे मैंने इंडिया से कनाडा आया है ना, यू नेवर नो आगे कहाँ क्या लिखा है, कौन सी अलग कंट्री जाना है या कौन से अलग शहर जाना है। I am never terrified. In fact मैं हर एक नई चीज़ को करने के लिए अब इतना ज़्यादा उत्सुक हो जाता हूँ, इतना ज़्यादा एक्साइटेड हो जाता हूँ कि अगर मैं कुछ महीने या कुछ साल कुछ ना करूँ तो अब मेरे को परेशानी होने लगती है कि यार अब क्या हो गया, है ना, ज़िंदगी बड़ी सैड सी हो गई है। होता क्या है कि जब भी आप एक चेंज से गुजरते हो तो आप नए लोगों से मिलते हो, आपके नए नेटवर्क बनते हैं, नए नए लोगों से बातें, नए दोस्त, अलग अलग तरीके की you know story आती है आपके पास। अब कल को अगर मैं अपने बच्चों को स्टोरी कुछ सुनाऊंगा, है ना, तो I always have a story. मैंने अलग अलग इंडस्ट्रीज़ में, अगर आप मेरे साथ इंडस्ट्री पूछे तो मैंने कहाँ कहाँ काम किया है। I worked in the consumer durables, मैंने इंफॉर्मेशन में आईटी में काम किया हुआ है, मैंने ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री में क्या काम किया हुआ है, मैंने बैंकिंग इंडस्ट्री में काम किया हुआ है, मैंने रियल एस्टेट में भी काम किया हुआ है, है ना, मैंने फर्नीचर इंडस्ट्री में भी काम किया हुआ है। There I worked in the legal industry as well, right. So अलग अलग चीज़ों में काम करके अब मेरे पास बड़ी सारी कहानियाँ हैं। एंड जब भी कोई मेरे से कोई सलाह या फिर कोई डिस्कशन करने आता है तो मैं उसको बड़े ही वेल राउंडेड एडवाइस देता हूँ ना। कोई अगर मेरे से आईटी की डिस्कशन करता है तो मैंने वो भी किया है। <coughs> Makes my discussion more meaningful and useful. तो ऐसे कुछ ज़िंदगी के you know सात आठ साल ऐसे बीते। I know मेरे सात आठ साल मतलब मैं इतना बूढ़ा हूँ नहीं I am just thirty two like I said. ज़िंदगी की कुछ ऐसी चीज़ें देखी हैं ऑल्दो सक्सेस हर एक इंसान अपने हिसाब से सक्सेस को मेजर करता है। कई लोग कहते हैं कि किसी के पास इतने करोड़ों रुपए हो गए तो वो सक्सेसफुल है। कई कहते हैं कि हमने ज़िंदगी में इतनी चीज़ें अचीव कर ली, इतने घर बना लिए तो हम सक्सेसफुल हैं। मुझे लगता है कि आज की डेट में जो मैं कर रहा हूँ, मेरा जो कंसल्टिंग का जो बिज़नेस है, इसको जो मैं सेटअप कर चुका हूँ, जिस तरीके से मैं यूट्यूब में आप लोगों के साथ कनेक्टेड हूँ, <coughs> मेरे लिए, मेरी आंखों में मैं सक्सेसफुल हूँ क्योंकि मैं खुश हूँ, है ना। मेरे लिए मेरा सक्सेस मेरी खुशी के साथ है। आज जो मैं कर रहा हूँ मैं बहुत ज़्यादा खुश हूँ। मैं आगे भी बड़े चेंजेस करने वाला हूँ। मैं अपनी लाइफ में जितने लोग मुझे जानते हैं, आप देखते हैं कि मैं अलग अलग जगह ऑफिस, नए नए इनिशिएटिव्स, you know अलग अलग कंट्रीज़ में आना जाना, मेरे लिए मेरे को ऐसा लगता है कि मैं जहाँ भी जा रहा हूँ, अगर मैं उस चीज़ को करते हुए खुश हूँ तो मैं सक्सेसफुल हूँ। अगर मैं किसी चीज़ को ना करते हुए, you know, अगर करते हुए मैं ना खुश हूँ तो फिर मुझे परेशानी होने लगती है, राइट। बट चेंज करने से मुझे एक और चीज़ बड़ी अच्छी सीखने को मिलती है, वो है टू ट्राई समथिंग न्यू। जब भी मैं कोई नई चीज़ ट्राई करता हूँ तो मुझे बड़ा ही अच्छा लगता है, मतलब एक नया एक्सपीरियंस, एक नया एडवेंचर निकल के आता है। हाँ, चेंज करते हुए एक चीज़ अगर आप मुझसे आज सीख सको या फिर अगर एक चीज़, एक सलाह मैं आपको देना चाहूँ तो मैं आपको ज़रूर दूंगा कि जब भी आप चेंज करो या फिर जब भी आप अपनी नई नौकरी या नया घर या नया देश या कुछ भी आप करो, तो अपने पुराने दोस्तों को या अपने पुराने जगह के जो आपके साथी थे या फिर जिन लोगों से, जिन नेटवर्क से आप मिले, उनको कभी छोड़ना मत, ठीक है। जब भी वो ज़िंदगी में आपको आगे कभी मिले, उनसे हमेशा प्यार से बात करना। उनको कभी ऐसा फील मत कराना कि आप लाइफ में आगे बढ़ चुके हो, आप इतने सक्सेसफुल या फिर इतने अलग एक लेवल पे पहुंच चुके हो कि अब वो लोग आपसे बात नहीं कर पाए या कुछ भी। आ, मेरे साथ आ, ये सिचुएशन है, मैं अपनी पूरी कोशिश करता हूँ कि मैं पुराने दोस्तों से बात करूँ जिनके साथ फ़ोन पे ही बात होती है। एटलीस्ट वो लोग तो मुझे यही कहते हैं कि आपसे बात करके बिल्कुल भी अलग नहीं लगता। हाँ, आजकल कुछ ऐसी सिचुएशन में बैठा हूँ कि इतनी ज़्यादा कॉल्स, इतनी ज़्यादा you know मेरे इस नए कंसल्टिंग में इतना ज़्यादा लोड है कि मैं पुराने दोस्तों से इतना कनेक्ट नहीं बना पा रहा हूँ, बट मैं पूरी कोशिश करता हूँ जितनों से भी होती है बात, उतनों से एटलीस्ट मैं अपनी पुरानी वो ज़िंदगी, पुराना अपना वो टाइम जीने की पूरी पूरी कोशिश करता हूँ। फिर वो चाहे यादें हों, डिस्कशन हो, बातें हों, उनके साथ जब भी मिलता हूँ तो बिल्कुल लाइफ और वो टोन और वो लैंग्वेज हर एक चीज़ वही हो जाती है और नेचुरली आता है। मैं जानबूझ के नहीं करता, वो नेचुरली निकल के आता है। एक और चीज़ जो आप you know आज की जो डिस्कशन में या फिर आज के इस पॉडकास्ट से अगर आप कुछ टेक अवे कर सकते हो तो वो है गाइज, फेलियर से कभी भी नहीं डरना। क्योंकि जब भी आप कुछ भी चेंज करने निकलोगे ना तो आपको फेलियर हो सकता है देखना पड़े और एक बार नहीं मल्टीपल टाइम्स देखना पड़े। तो don't be shy of it. मतलब जो फेलियर है ना, वो सक्सेस से आने से पहले हो सकता है। अगर आप मेरे यूट्यूब चैनल की बात करो तो किसी को नहीं मालूम, इस यूट्यूब चैनल से पहले मेरे दो अलग यूट्यूब चैनल थे जो कि बड़े ही शॉर्ट शॉर्ट पीरियड्स के साथ में स्टार्ट होकर डेड हो गए। तो फेलियर मैंने यूट्यूब चैनल में भी देखा। अगर मैं अपनी नौकरियों को कहूँ तो हालांकि मैं नौकरियों में सक्सेसफुल था, बट मेरे लिए क्योंकि मैं आ, मेरी किस्मत में लिखा ही था या फिर मेरे को चेंज करते करते मेरा पोटेंशियल रियलाइज़ हुआ कि मैं अपना बिज़नेस करने में सक्सेसफुल हूँ, तो मैं अपनी नौकरियों के जो छोटे छोटे स्टेंट थे मैंने वहाँ से भी as a you know as a personal failure कि मैं वहाँ पे नहीं रह पाया या फिर मैं you know उतना लंबा वहाँ पे टाइम नहीं स्पेंड कर पाया, तो वो भी मैंने फेलियर से बहुत सीखा। तो अपनी ज़िंदगी में ना जो भी आप गलतियाँ करो या फिर जो भी आप फेलियर, मैंने अभी मूवी आई थी रनवे थर्टी फोर, अमिताभ बच्चन का बड़ा अच्छा डायलॉग है कि ज़िंदगी में गलती करने के बाद अब तीन ज़रूर ज़रूर तीन चीज़ें ज़रूर करना। वो कहते हैं कि सबसे पहले गलती को मानो, दूसरा गलती से सीख लो, और तीसरा गलती को कभी रिपीट ना करो। ठीक है, तो ये चीज़ें ज़रूर करनी चाहिए। मैं करता हूँ अभी भी अपनी ज़िंदगी में, और बस यही है, लाइफ एक बड़ा ही अलग सा एक एडवेंचर है, हर दिन एक नया एडवेंचर है। सेम चीज़ें कर कर के एवरी डे बड़ा ही बोर सा हो जाता है इंसान, बड़ा ही अजीब सा लगता है। तो आप कुछ ना कुछ लर्निंग, कुछ ना कुछ अपग्रेडेशन करते रहो। um, मेरे लिए personally at any given point of time मैंने एग्ज़ाम्स, पढ़ाई, जॉब, बच्चे मैनेज करना, you know file family manage करना, एक नई सिटी में आना, ये सब चीज़ें साइमल्टेनियसली एक ही टाइम पे करी हैं मैंने। विच मीन्स एक ही दिन में बहुत ही कुछ नया भी होता था, बहुत ही कुछ करने को भी होता था। एंड उसके बावजूद जितने दोस्त मुझे जानते हैं उनके बावजूद मैं, मतलब इतना सब कुछ होने के बावजूद मैं उनको कहता था यार मैं बोर हो गया, अब कुछ करने को नहीं है, है ना, मतलब बड़ा ही अलग सा हो रहा है, बड़े बोर सा हो रहा हूँ मैं। तो गाइज़ कोई बुरी बात नहीं है चेंज, बिल्कुल अच्छी चीज़ है। बिल्कुल भी जो लोग चेंज या फिर किसी चीज़ से परेशान हैं तो वो कुछ भी नई चीज़ को, एक नए एक्सपीरियंस को ट्राई करने से बिल्कुल ना डरें। और जब भी आप कोई नई चीज़ करें तो उसके साथ में ज़रूर अपना फुल हंड्रेड परसेंट दें। हंड्रेड परसेंट देंगे तभी लाइफ में कुछ अच्छा निकल के आएगा। वेल एटलीस्ट आपको एक चीज़ मालूम हो जाएगी कि आ, आ, मेरे मेरे को एक बड़ा ही you know मेरे दिल के करीब है एक डायलॉग जो मैं अक्सर अपने क्लाइंट्स को भी सुनाता हूँ। तो जितने लोगों ने मेरे साथ कंसल्टेशन करी है उनको ये डायलॉग एक आधी बारी तो सुन, सुनने को ज़रूर मिला होगा <clears throat> कि कि ज़िंदगी हमें अक्सर एक मोड़ पे लाके खड़ी कर देती है। एक, एक ऐसा चौराहा होता है जहाँ पे आप रियलाइज़ होगा कि आप एक तरफ से आए और चार सड़कें हैं ना, एक सड़क सीधी जा रही है, एक से तो आप आ रहे हो, एक सड़क सीधी जा रही है, एक लेफ्ट जा रही है, एक राइट जा रही है, तो वो चौराहा हो गया। तो अक्सर आप जब उस चौराहे पे खड़े हो, जब आप कहीं से आए हो, उस चौराहे पे एंटर किए हो, जब आप चौराहे पे खड़े हो, तो इंसान सोचता है कि यार मैं सीधा जाऊँ, लेफ़्ट जाऊँ कि राइट जाऊँ, बट कभी कभी इंसान को ये भी रियलाइज़ होता है कि यार कभी कभी यू टर्न लेना भी ज़रूरी है। तो अगर आपको ये चेंज या फिर ये नई चीज़ें आप नहीं करोगे तो आपको कभी भी you know आपकी जो एग्जिस्टिंग चीज़, आपकी जो करंट लाइफ है उसकी वैल्यू नहीं पड़ेगी, ठीक है। तो हमेशा उस चीज़ की वैल्यू डालने के लिए अलग अलग एक्सपीरियंस लेते रहो और कभी कभी you never know, U turn लेना भी ज़रूरी होता है लाइफ में, राइट। सो गाइज, ये थी आज की हमारी डिस्कशन, ये थे मेरे आज के थॉट्स। um, अगर आपको हमारी Heart to Heart कॉन्वर्सेशंस पसंद आई तो ज़रूर give us a thumbs up, give us a like. बहुत कोशिश करते हैं uh, आपके साथ you know बिल्कुल सच्ची एंड दिल की ऑनेस्ट ओपिनियन, ऑनेस्ट बात शेयर करने की। Takes a lot of efforts and takes a lot of guts. बड़ा मुश्किल होता है, है ना, किसी के साथ ऐसे दिल की बात करना, specially when you are into this business, but it is what it is, this is who I am, right. यही है सब, बाकी ऊपर वाले की मर्ज़ी। Guys once again thanks a lot आज के इस पॉडकास्ट में ज्वाइन करने के लिए हमारे साथ। uh, अगर अच्छा लगा तो अगेन सब्सक्राइब, एंड और भी कोई अगर टॉपिक, अगर कोई और डिस्कशन आप चाहते हो हमारे साथ हो तो ज़रूर कमेंट्स में ड्रॉप करेंगे and then we will try and reply to them. Once again, I wish you all the best and I really hope to see you soon in Canada. All the best.